दोस्तों आज इस वीडियो के अंदर हम आपको बताएंगे, आज इस वीडियो के अंदर हम आपको सिखाएंगे, अगर आपके पास आपके पास mi का फ़ोन है या आपके पास redmi का फ़ोन है तो अपने mi के फ़ोन में आप किसी भी एप्लीकेशन पर लॉक कैसे लगाएंगे। जैसे आपके पास ये गैलरी है और अपने गैलरी में आप लॉक लगाना चाहते हैं तो कैसे आप लगा सकते हैं। इस वीडियो को आप ध्यान से देखिए, तभी आपको पता चलेगा कि आखिरकार mi के फ़ोन में किसी भी एप्लीकेशन को लॉक कैसे करते हैं। जैसे हम यहाँ पर अपना गैलरी ओपन करेंगे तो अभी हमारे गैलरी में कहीं पर भी लॉक यहाँ पर नहीं लगा हुआ है। अब हम यहाँ से बैक आते हैं, इस पर हमें लॉक लगाना है तो इसके लिए आपको यहाँ पर मिल जाएगा सेटिंग, आप इस पर क्लिक करेंगे। जब आप यहाँ से सेटिंग पर क्लिक करते हैं तो आपका सेटिंग यहाँ पर ओपन हो जाएगा। उसके बाद आपको नीचे आना है। जब आप यहाँ पर नीचे आएंगे, नीचे आने के बाद यहाँ पर आपको एक सेटिंग मिल जाएगा, एक ऐप्स के नाम से, आप इस पर क्लिक करेंगे। जब आप ऐप्स के सेटिंग पर क्लिक करते हैं तो आपके पास इस तरह का सेटिंग आ जाएगा। यहाँ पर मिल जाता है app lock, आप इस पर क्लिक करेंगे। जब आप इस पर क्लिक करते हैं तो आपके पास इस तरीके से ये सेटिंग आ जाएगा। अब यहाँ पर मिल जाएगा टर्न ऑन, आप इस पर क्लिक करेंगे। जब आप इस पर क्लिक करते हैं तो आपको यहाँ पर अपना एक पैटर्न सेट कर लेना है। तो हम यहाँ पर अपना एक पैटर्न सेट करेंगे, वही पैटर्न आपको फिर से कन्फर्म कर देना है और उसके बाद नेक्स्ट कर देना है। जब आप नेक्स्ट करेंगे आ जाएगा mi account और यहाँ पर आपको इसे ऐड कर देना है। mi account add करने से क्या होगा कि अगर अपना ये पासवर्ड भूल जाते हैं तो अपने mi account से एक नया पासवर्ड बना सकते हैं। उसके बाद यहाँ से आपको अब बैक आ जाना है। बैक आने के बाद यहाँ पर आप देखेंगे app lock और यहाँ पर आ जाता है हिडन ऐप। अगर अपने ऐप को छुपाना चाहते हैं तो आप इस पर क्लिक करेंगे और किसी भी एप्लीकेशन को आप छुपा सकते हैं, वो आपके फ़ोन में देखने को नहीं मिलेगा। आप लॉक लगाना चाहते हैं तो जैसे हम अपने यूट्यूब में लगाना चाहते हैं, उसके बाद यहाँ पर नीचे आएंगे, अपने गैलरी में लगाना चाहते हैं तो इस पर लगा देंगे। उसके बाद अगर और भी लगाना चाहते हैं जैसे प्ले स्टोर तो हम इस पर लगा देते हैं और उसके बाद यहाँ से आपको बैक आ जाना है। इतना काम करने के बाद अब आपको अपने फ़ोन में अपना गैलरी ओपन करना है। तो हम यहाँ पर अपना गैलरी ओपन करेंगे। अब यहाँ पर आप देखेंगे कि हमारे गैलरी में हमारा यहाँ पर लॉक लग चुका है। अब जो आपने लॉक सेट किया है वही आपको यहाँ पर डाल देना है और आपका गैलरी में जो लॉक है वो यहाँ पर ओपन हो जाएगा। तो कुछ इस तरीके से आप mi के फ़ोन में, redmi के फ़ोन में बिना किसी ऐप को download किए आप अपने किसी भी ऐप पर लॉक लगा सकते हैं, चाहे आप व्हाट्सएप पर लगाना चाहें या आप Fecebook पर। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। इस वीडियो के लिए इतना ही। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को SUBSCRIBE करके बेल आइकन ऑन कर लेना। वीडियो पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।